गुरु जी, आध्यात्मिक जीवन के लिए इनसान को किसी सद्गुरु को खोजना चाहिए या ये अपने आप होता है? आप कहां खोजेंगे और आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सद्गुरु है और कौन सद्गुरु नहीं है? आपके पास परखनेगा कोई तरीका नहीं तो मैं किसी चीज को कैसे खोजूँ? आप बस खोजिए आप बस जानने की लालसा बनाए रखिए आप जितना ज्यादा मैं नहीं जानता हो जाते हैं, आपकी तलाश उतनी ही गहरी हो जाती है खोजने का मतलब किसी चीज को पानी की कोशिश नहीं है खोजने का मतलब है कि आप उसे खोज रहे हैं जो आप नहीं जानते अगर आपको खोजना है तो आपको पहले से कोई धाड़ना नहीं बनानी चाहिए, है की नहीं? आपने पहले से ही धाड़ना बना ली भगवान उपर स्वर्ग में बैठे हैं मैं उनकी खोज में हूँ ये खोज नहीं है ये बस आपका भ्रहम है खोजने का मतलब है सिर्फ खोजना खोजना तभी संभव है जब आपके भीतर मैं नहीं जानता गहराई में बैठा हुआ हो अगर आपके भीतर मैं नहीं जानता का खालीपन गहरा हो जाता है तो सद्गुरू आप तक पहुँच जाएंगे आपको खोजने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप नहीं जानते की कैसे खोजा जाएं अगर आप अपनी समझ से खोजते हैं तो स्वाभाविक रूप से आप ऐसे इनसान को खोजेंगे जिसके साथ आप सबसे ज्यादा comfortable महसूस करते हैं देखिए अगर आप कोई दोस्त खोजते हैं तो आप किस तरह का दोस्त खोजते हैं क्या आप ऐसा दोस्त चाहेंगे जो हर रोज आपके एहम को ठेस लगाता है आप ऐसा दोस्त चाहेंगे जो रोज आपके एहम को पोशित करता है है की नहीं अगर कोई आपके एहम पर चोट करता है तो वो आपका दुश्मन बन जाता है तो अगर आप गुरू की खोच करते हैं तो वो भी इसी तरह की होगी और ऐसा गुरू जो आपको दिलासा देता है आपके किसी काम का नहीं है लोगों को दिलासा देने में कुछ भी आध्यात्मिक नहीं है ये बस एक मनोवज्ञानिक सांत्वना है जो आपका परिवार आपको दे सकता है जो आपका कुत्ता भी दे सकता है कुत्ते से काफी सुकून मिलता है, है न? है कि नहीं? क्या आपके घर में पालतू जानवर है? वो आपके लिए गहरे सुकून का स्त्रोथ हो सकते हैं आपको दिलासा के लिए भगवान की ज़रुरत नहीं है। आप दूसरे आयाम की खोज सुकून के लिए नहीं बल्कि मुक्ति के लिए करते हैं, उस हर चीज से मुक्त होने के लिए जो आप अभी हैं। तो अगर आप दिलासा पाने के लिए गुरू खोज रहें, तो ऐसे बहुत सारे हैं, अगर आप मुक्ती पाने के लिए गुरू खोज रहें, तो अगर आप उनके साथ बैठते हैं, तो आप खत्रा महसूस करते हैं, आप उनसे दूर भागना चाहते हैं, लेकिन साथ ही, आप आप उन्हें एक पल के लिए भी नहीं छोड़ना चाहते हैं। अगर आप लगातार उनसे खत्रा महसूस करते हैं और इसके बावजूत आप उनके साथ होना चाहते हैं, तो इसका मतलब है कि वो आपके लिए एक अच्छे गुरू हैं। अगर आप उनके साथ बहुत कमफटेबल महसूस करते हैं, तो वो आपके लिए अच्छे गुरू नहीं हैं। आप उनके साथ लगातार उनकमफटेबल महसूस करते हों, और साथ ही आप उनके साथ होना भी चाहते हों, तो वो आपके लिए एक अच्छा प्रिस्क्रिप्शन है